हाईगे सब स्वागे थे दे न्यूटिकल चैनल पे मेरा नाम है निताप्षा सिंग और आज हम करेंगे अन्बॉक्सिंग रियल्मी के एक फ्लैक्शिफ फोन की जी हाँ हमारा रियल्मी जी टी टू प्रो यह जो हमारा डिवाइस है यह पचास हजार रुपे का डिवाइस है तो फटा-फट से खोलते इसको और मैं आपको बताती हूं कि फोन के अदर हमें क्या-क्या मिलता है आप सो बड़ा सा ब्यक्श है हमारा और। देखते हैं सबसे पहले के रियल्मी बाइस कैसा है जल्दी से मैं इसको सेट अप करते हूं और आपको बताते हूं कि फोन के अंदर क्या-क्या मिलता है तो डवाइस को यहां पर मैंने सेट अप कर लिया था और लगबग एक दिन मैंने इसको यूज कर लिया है इनिशली मैं आपको बताओं तो मुझे ये डवाइस के नहीं चीज़ें अच्छी लगी हैं लेकिन कुछ चीजों में मुझे लगा है कि यहां पर कमी छूट गई है अब मतलब रियल भी यहां पर हमारा नई केटिगरी में नई मार्केट में एंटर कर रहा है फ्लैक्शिफ केटिगरी में और डवाइस हमारा पचास उतार रुपे कर है तो positive negative सारी चीज़े मैं आपको बताती हूँ कि कैसा रहा यह phone हमारा फ्लैक्शिफ केटिगरी के हिसाब से सबसे पहले बात कर लेते हैं इस device के design के बारे में design के हिसाब से तो मैं आपको बताऊँ device unique लग रहा है different लग रहा है और actual में मुझे तो अच्छा लगा यहाँ पर device के अंदर जो green and white color के devices हैं उनकी अंदर आपको biopolymer back मिलती है back panel जो है उसके अंदर आप देख सकते हैं कि यहाँ पर को texture देखने को मिल रहा है back में पूरी back में मतलब हाथ में hold करने में भी आपको जो feel आएगी वो भी paper like feel आएगी different सा लगा मुझे अच्छा लगता है जिब कोई company ऐसे कुछ अलग सा काम करके लेकर आती है बड़ी अलगता है मतलब बाकी सारे phone पड़े हो यह पड़ा हो तो अलग सा ही दिखेगा यह phone आपका इसके इलावा वैसे अगर आप steel black color के लिए जाते है इस device के तो उसके अंदर आपको यहाँ पे glass body मिलती है वो थोड़ा देखने में आपको premium look देगा लेकिन यह भी हमारे बढ़िया लग रहे है और इसके साथ framing की बात करूँ में तो device के अंदर आपको यहाँ पे metal framing मिल जाती है solid लगेगा हाथ में hold करने में और interesting चीज मुझे क्या लगी मतलब device का जो display है 6.7 inch का display है लेकिन तब भी इसके अंदर आपको हाथ में पूरी तरह यह device हमारा आ रहा है पूरी तरह use कर सकते आप एक हाथ से भी इस device को तो मतलब compact feel आ रही है आजकल देखा जाए तो trendy चल रहा है हमारा boxy design लेकिन वो जो होते है न devices हमारे पुड़ा ऐसा feel आती है कि थोड़े से बड़े devices हैं यहां पर 6.7 inch का display है लेकिन तब भी ऐसा लग रहा है कि यार कोई compact सा phone पकड़ा हुआ है पूरी तरह एक हाथ से use कर सकते हैं आप यहां पर weight भी हमारे device का वो जादा नहीं है मतब battery के अगर मैं बात करूं तो इस device के अंदे हमें 5000 mAh की बड़ी battery मिलती है लेकिन उस हिसाब से device का weight है हमारा वो है 190 grams का तो आप easily hold करके use कर सकते हो device को हाथ पे hold करने में different लग रहा है अच्छा लग रहा है जैसे कि device हमारा flagship category में आता है यहां पर built के अंदर मुझे लगा कि कुछ चीजें मिसिंग है जैसे कि सबसे पहले device के साथ हमें wireless charging नहीं मिलती है चलो कोई नहीं wireless charging ना भी मिले मुझे जादा दिक्कत नहीं है लेकिन जहां दिक्कत है वो यह है कि आपको device के अंदर कोई IP rating भी नहीं मिलती है वो तो यार मिलनी चाहिए थी मतलब एक किसंद से na flagship category में अगर आप कोई phone लेकर आ रहे हो तो आपको कोई craze वाली चीज देनी चाहिए जिसके लोगों को craze आए कि हाँ यार यह phone लेना है तो इससाब से IP rating यह इस device में मिलनी चाहिए थी पच्यास दार पर फोन अगर खराब हो जाना पानी में बड़ा दुख होता है अब इसके साथ ही आगे आगे आपको काफी बड़िया प्रफॉर्मेंस मिलती है टॉप नौश प्रसेसर मिल जाता है हमारा Qualcomm Snapdragon 8 Gen 1 उसके साथ Realme UI है हमारी जोके की बेसे Android 12 पे UPS 3.1 की स्टोरेज है, LPD-R5 की RAM मिल जाती आपको यहां पर आपको प्रफॉर्मेंस अच्छी मिल जाती है मतला एंटू तो स्कोर यह में बात करूं तो एक मिलियन तक का स्कोर आना चाहिए यह जो 8 Gen 1 है हमारा और यहां पर हमारा स्कोर अच्छा आया है मतलब 9,87,000 आया है और उसके साथ डिवाइस का जो CPU Throtting Test भी में रन किया वहाँ पर भी 90% डिवाइस ने हमारा स्कोर अचीव किया था मतलब आपको डिवाइस के नहीं कोई थ्रॉट्लिंग देखने को नहीं मिल रही है और हीटिंग भी देखने को नहीं मिलती हमें यहां पर वेपर कूलिंग यहां पर आपको हीटिंग कोई मेजर देखने को नहीं मिलती है आगे रिव्यू में बताऊंगे डिटेल में अच्छे से टेस्करने के बाद इसके साथ डिवाइस का यहां पर स्टोरेश टेस्ट जो मैंने रन किया उसके भी रिजल्ट आप देख सकते हैं कि 1580 Mbps के आसप इसके एक्स्टीम फ्रेम रेट तक भी गेम को ले जा सकते हैं जिसमें अभी इनिशली मुझे गेमिंग में कोई भी लागिंग या जिटरिंग देखने को नहीं मिली, प्रफॉर्मेंस अच्छी मिली, हीटिंग भी नहीं देखने को मिली डिवाइस के अंदर इसके साथ यहां पे डिस्प्ले के अंदर काफी पंची कलर्स आपको मिल जाएंगे, बढ़िया ब्राइटर्स मिल जाएगी, 1400 निट्स के आपको मैक्सिमम ब्राइटर्स मिल रही है, आप कंटेंड को काफी अच्छे से इंजॉई करेंगे, मतलब आप देख सकते हैं कि बीजल्स भी ह 2K resolution भी है, 10 bit भी है, और साथ ही हमारा 120 Hz का refresh rate भी आता है, तो आप अगर इसके अंदर कोई कार रसी वली गेम करते हैं, खेलते हैं, तो वो भी आपको काफी smooth लगेगी, बढ़िया लगेगी, कलर स्वाइस भी आप एंजॉई करेंगे गेमिंग को, तो overall display वाइस भी अच्छ काफी loud और clear sound मिल रही है, और even इसका distribution है sound का वो भी काफी मुझे appropriate लगा, तो मतलब sound experience आपको बढ़िया वाला मिल जाता है, मतलब entertainment के लिए देखा जाए ना, तो display अच्छा हो, audio भी ज़रूरी है और battery भी ज़रूरी है, battery मैनों को बताया, 5000 image के आपको यहाँ मिल जाती है, entertainment आपका यहाँ पर चलता रहेगा, और उसके साथ charging की बात कर लेते हैं, box के अंदर यहाँ पर हमें मिल जाती है 65W का fast charger, तो फटा-फट से charge करी देगा device को हमारे, रिव्यू में बताऊंगी कि कितना exactly time लगता है इसको charge करने में, इसके इलावा हमारे साथ A to C केबल है, उसक यहाँ पर 3.5 mm headphone jack नहीं मिलता, तो मुझे लगते है कि box के अंदर हमें earphones या फिर connector तो मिली ही सकता था, मतला मेरे हिसाब से realme को डाल देना चाहिए था, अब बंदा अलग से जाके connector ढूंडे, compatible connector मिले ना मिले उसके बड़ी दिक्कत होती है, तो यहाँ पर connector हमें मिलना चा यहाँ पर वो चीज मुझे लगा कि डाल देते तो बढ़िया रहता बट नहीं है, अलाकि जो हमारा setup है वो भी काफर इंट्रस्टिंग है, यहाँ पर आपको 50 megapixel का main camera मिलता है, जिसके अंदर आपको IMX 766 का sensor मिल जाता है, उसके साथ है हमारा 50 megapixel का ultrawide JN1 sensor के साथ, और 2 megapixel का है हमारा microscope camera, सबसे पहले तो microscope camera जो है हमारा यह बहुत ही interesting चीज है, मतलब अच्छी चीज है यहाँ पर डाल दी गई है, जिननों को थोड़े experiment करने अच्छे लगते है, microscope level पर click करना अच्छा लगता है, वो तो enjoy करेंगे, वैसे मतलब में को लगता है कुछी लोगों को य चीज यूसपुल लगेगी, पर अच्छी चीज है यहाँ पर Realme ने आपको यहाँ पर दिया है, इसके लावा जो हमारा दूसरा camera है, 50 में तो pixel का ultra wide, वो मुझे काफी अच्छा लगा, काफी तगड़ा लगा, मतलब उसके अंदर आप देख सकते हैं, detailing आपको अच्छी मिल उसके अंदर मतलब आप काफी creative fix अपनी क्लिक कर सकते हैं, साथ ही आपको fisheye वाला lens मिलता है, उसके अंदर आपको अपनी pick क्लिक कर सकते हैं, मतलब काफी creative fix लेनी के आपको option मिल रही है, लेकिन जो main camera है, हमाला 50 megapixel IMX 766, यहां मुझे लगा कि यार, improvement करनी जाहिए थी, क्य phone लेकर आ रहा है, मतलब 50,000 रुपर के price में phone लेकर आ रहा है, उसे हिसाफ से इसके अंदर हमें flagship sensor मिलना चाहिए था, जो आप 25,000 के budget में दे रहे हो, वही आप उठा के flagship में दे रहे हो, तो यार, crazy कहां बना, यहां पर कोई अच्छा sensor हमें देते हो, तो ज्यादा बिटर हो लेकिन flagship category का नहीं है न, flagship category का होना चाहिए था, इसके इलावा, वैसे video graphic यहां पर 8K में, 4K में video recording कर सते हैं, जिसके अंदर आप देख सते हैं, जिसके अंदर आप देख सते हैं, आपको काफी ठीक यहां पर देखने को मिल जाता है, और exposure और colors भी आप देख सते हैं, वह भी इसमें का pixel का selfie camera मिलता है, जिसके अंदर आपको मिल जाता है IMX615 का sensor, अब क्या है कि अगर मैं OPPO की ही बात करो, Realme OPPO almost एक ही brands है, सब brand है Realme OPPO का, तो वहां पर OPPO हमें 20,000 पर के budget में, जो 709 वाला sensor दे रहा है, यार वो काफी अच्छा है, मेरे हिसाब से flagship phone आप लेकर आ से नहीं कर पा रहा है, थोड़ा सा washout की तरफ जा रहा है, अगर पीछे आपके तेज सनलाइट हो, तो ये कुछ चीजें flagship में आपको ध्यान देनी चाहिए, मतलब flagship market में आप एंटर कर रहे हो, तो जो best चीज है, आपके पास वही आपको देनी चाहिए, अब OPPO के पास है, आपके पास भी पड़ा ही है, वह सेंसर 709, वही मिलना चाहिए था नहीं यहापे, यह वाला सेंसर क्यों मिला, अब पिक्स के हम बात करो, तो वह आपको optimized लगींगी काफी अच्छे से, आप देख सकते हैं, मैंने यहापे different different mode में पिक्स क्लिक करी थी, जिसके अंदर against the sun हो यहापे sunlight background में हो, तो उसके अंदर भी आपके पिक्स जो हैं, वह हमारी काफी अच्छी आ रही है, और आप देख सकते हैं, कि आपको edge detection भी अच्छा हो मिलन रहा है, skin tone को भी अच्छे से maintain कर पा रहा है, but videography के अंदर, वहापे exposure maintain करने में, थोड़ा हमारा camera यहापे struggle कर रह आपको यहापे hybrid sim spot मिलता है, sim tray की ऊपर आपको water ceiling देखने को मिल जाती है, 5G support मिलता है, वो भी 13 bands में, right side में हमापस power button है, top side में secondary mic, left side में आते हमारे volume rockers, back side में आपको यहापे camera module मिलता है, triple camera setup के साथ, जिसमें dual 50 megapixel matrix OIS camera लिखा हुआ है, साथी realme की badging है, और designer के यहापे sign है हमारे, यह हमारे हो गया है, device का design and look, so मेरे हिसाब से, यहाँ पर देखा जाए, मैं तो overall जैसे भी use कर लिया, मैरे device को एक दिन ही किया है, review में, detail में मैं बताऊंगी, क्या-क्या, कैसा-कैसा रहा, लेकिन अभी initially मैं बताऊंगी, तो यहाँ पर device के अंदर 3 कमिया मुझे सबसे पहले, जो main sensor है, back camera का, वो improve होना चाहिए था, वही 25,000 पर की budget वाला नहीं use करना चाहिए था, second, selfie camera का sensor भी improve करना चाहिए था, third, इसके अंदर हमें IP rating मिलनी चाहिए थी device के अंदर, flagship category में, यार, मतब, जैसे की realme यहाँ पर flagship category में enter कर रहा है, तो अपर best चीज़ों य category करें, कि हाँ, 50,000 रुपे वो खर्च करेंगे, realme के नाम पे, यहाँ पे मुझे लगा थोड़ी कमी है, इन पे भी काम किया जाता, तो थोड़ा और बेटर हो जाता यह device हमारा, बाकि actual में कैसा निकलता है, performance में वो आपको review में पता चलेगा, so आपका opinion क्या है, इस phone के बा यहाँ, यहाँ, इसक्डार को के साथ, अबना प्रच करें जे छिएनभाबाबादादा करेंगा, रवड़ा हकता चार्ता है, डिए और दिए अपकाइस, इस से बद्याल Showγα, पिक्रेंगा से एक्शण करेंगास, ऊपकावसाल के बादा काल, जार में बाता हैं, बाल, ठारे